पंद्रह सालों से इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, फिर भी वेल्थ नहीं बनी। चालीस की उम्र हो गई, पैंतालीस की उम्र हो गई और लगता है कि क्या मेरे पास डिपेंडेबल वेल्थ है, जो मैंने investments किए थे वो उतना परफॉर्म नहीं किए, पता ही नहीं था। तो लोग मुझसे बोलते हैं कि मैंने गलती कर दी शुरू में, कुछ पैसा इंश्योरेंस में डाल दिया, किसी के कहने पे इन्वेस्ट कर दिया, कहीं किसी एमएलएम में डाल दिया, कहीं किसी स्कीम में डाल दिया, पैसा ही नहीं आया वापस। तो मैं उनसे बोलता हूँ गलती किसकी है? किसी एडवाइज़र की, किसी ने हाथ पकड़ के बैंक में इन्वेस्ट कराया था या आपने किया लास्टली? भाई एक छोटा सा सवाल है, हमारे पास लाइफ में जो वेल्थ आएगी, किसी भी मैं वेल्थ की बात करूं, वेल्थ आएगी कैसे? सो वेल्थ बनाने का एक सिंपल सा ऑप्शन है हमारे पास, जो savings आपकी होगी इस savings को इन्वेस्ट करके ही तो आप वेल्थ बनाएंगे। आपने अगर इन्वेस्टमेंट किया, अब ये पैरामीटर गलत है तो कोई और रिस्पॉन्सिबल है क्या? हमने ही पैसा इन्वेस्ट किया। अब आप बोलोगे कि आपने भी कुछ गलतियां करी, सभी ने गलतियां करी हैं, किसी ने किसी मोड़ पे सीखा, किसी ने दस साल बाद सीखा, किसी ने पाँच साल बाद सीखा। सो, मेरा एक क्वेश्चन है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बहुत लंबी वीडियो नहीं है। क्वेश्चन ये है, आज भी आप इन्वेस्ट कर रहे हो, आज आप पीएफ में इन्वेस्ट कर रहे हो, आज आप इंश्योरेंस में इन्वेस्ट कर रहे हो, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर रहे हो, क्या आपको पता भी है कि आपके इन्वेस्टमेंट के जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं, जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, उसमें पीएफ, एमएफ, आपका शेयर्स, एफडी किस फॉर्मेट में होना चाहिए? आप कहोगे कि सिंपल है, एक रूल फिक्स्ड हमने फॉलो कर लिया। रूल किसके लिए बने होते हैं? जिसको कस्टमाइज्ड प्लानिंग की ज़रूरत नहीं हो, जिनके पास सरप्लस पैसा हो। हमारी लाइफ में क्या पैसा इतना है कि हमको ये सोचना ना पड़े? अब यहाँ सवाल ये उठता है कि क्या चाइल्ड्स एजुकेशन की बात करूं आपकी, तो क्या इसका पैसा पूरा है हमारे पास? क्या होम लोन पूरा वापस देने का पैसा है हमारे पास? क्या हमारे पास रिटायरमेंट का पूरा पैसा है? अगर नहीं है, क्या ये हमारे लिए काम आएगा? बिल्कुल भी नहीं आएगा, बिल्कुल भी नहीं। इसका मतलब होना क्या है, जो भी आपकी savings हैं ये अनमोल रिसोर्स है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्स है जिसको हम वेस्ट नहीं कर सकते कैजुअल इन्वेस्टमेंट के ऊपर। क्या होता है, हमको किसी ने भी कहा, किसी ने कहा एडवाइस दिया कि इन्वेस्ट कर दो, हमने पूछा ही नहीं कि रिजल्ट क्या मिलेगा। उसने बोला चार परसेंट मिलेगा, आठ परसेंट मिलेगा, बारह परसेंट मिलेगा, हमने कहा ठीक है। क्या आपने चेक किया था? क्या हमारे पास कोई ऐसा पैरामीटर है चेक कर पाने का? पॉइंट है, मैं आपको एक उससे दिखाता हूं, आप अगर देखें इसको, आपकी वेल्थ किससे आएगी? एक सिंपल सा सवाल है, आपकी वेल्थ बनेगी जो भी आपकी लाइफ में आप इन्वेस्ट करोगे। ये आपका रिटायरमेंट का फेज है। क्वेश्चन इज, आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, यहाँ पे रिटायर होने वाले हैं इस जगह पे, ठीक, साठ की उम्र तक जो भी आपकी एज है, इस एज में आप इन्वेस्टमेंट करोगे लगातार, और आपके यहाँ की वेल्थ से आप रिटायरमेंट अपना पूरा जिंदगी अच्छे से निभाएंगे। क्वेश्चन एक है, 15 इयर्स में आपको लगा पहले कि कुछ गलतियां हो गई, आर यू 200% कॉन्फिडेंट कि जो आज आपका इन्वेस्टमेंट मिक्स जा रहा है, जो कंट्रीब्यूशन आज आप कर रहे हो, दैट इज परफेक्टली फाइन? क्या आप चांस ले सकते हो रिटायरमेंट के लिए? You can not afford to take chance. अगर आप अपना इन्वेस्टमेंट खुद नहीं कर रहे हो, खुद अगर आप नहीं पढ़ रहे हो, क्या होगा? आप इंश्योरेंस वाले से पूछोगे वो इंश्योरेंस का बता देंगे, आप म्यूचुअल फंड वाले से पूछोगे वो म्यूचुअल फंड का बता देंगे। Who is interested in your retirement? कोई नहीं, आपको ही करना पड़ेगा। सत्रह साल के एक्सपीरियंस में मैंने पाया एज ए फाइनेंशियल प्लानर हजारों लोगों की हेल्प करने के बाद कि आपसे बढ़िया आपकी प्लानिंग कोई और कर ही नहीं सकता, क्योंकि किसी को इंटरेस्ट ही नहीं है आप में। अब छोटा सा सवाल ये उठता है कि क्या आप कर सकते हैं? यस, आप कर सकते हैं, बहुत आराम से। आपको पढ़ना पड़ेगा। क्या पढ़ना पड़ेगा? मैंने क्या किया, मैंने अपने एक्सपीरियंस को इस तरह से आपके लिए पैकेज में डिजाइन किया कि आप खुद सिर्फ दो से चार घंटे में आप अपने लिए पूरी पढ़ाई कर सकें और आप टूल्स की मदद से अपने लिए पूरा प्लान खुद बना सकें। अपने हर एक छोटे-छोटे इन्वेस्टमेंट को जज कर लीजिए कि क्या वो आपके लिए सही है। आप इंश्योरेंस में प्रीमियम दे रहे हो, क्यों दे रहे हो नहीं पता। आप म्यूचुअल फंड में एसआईपी दे रहे हो, मेरा सवाल यह है कि आप पांच हजार की एसआईपी दे रहे हो, पांच हजार की क्यों देनी है, दस हजार की क्यों नहीं, ढाई हजार की क्यों नहीं? आपको सूट क्या करता है? तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये आ जाता है कि आपकी savings के हिसाब से और आपकी जो रिक्वायरमेंट है दोनों को मैच कराने के लिए आपकी सेविंग कहाँ इन्वेस्ट होनी चाहिए। अगले तीन साल में आपका कोई काम है तो उस काम को आप कैसे करने वाले हो। तो इस प्रोसेस में आप पढ़ने के बाद सबसे पहले आप अपने गोल्स डिसाइड करिए, क्योंकि आपको पता ही नहीं होगा कि आपके गोल्स क्या हैं, आपकी रिक्वायरमेंट क्या है रिटायरमेंट के बाद, कितने रुपए आपको महीने का चाहिए। तो इसको प्लान तो करना पड़ेगा, आपको रिटायरमेंट को डिजाइन करना पड़ेगा, आपकी लाइफ कैसी होनी चाहिए रिटायरमेंट के बाद, इसका कंट्रोल लेना पड़ेगा। और वो होगा किससे? सिंपल है, जितने फंड्स का आप प्लान करेंगे उससे। It will not be by default. So कोई भी इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हो, पेंशन प्लान है, म्यूचुअल फंड है, इंश्योरेंस है, एफडी है, जमीन है, प्रॉपर्टी है, हर एक चीज को पहले रोकिए।
रोक करके सिर्फ दो से चार घंटे का इन्वेस्टमेंट करिए अपने ऊपर पढ़ाई में, क्योंकि ये सिखाया नहीं गया है। Stay safe, have very good retirement. मेरी विश आपके साथ हैं, सो अपना रिटायरमेंट को खुद प्लान करो।